नैनिताल नैनिताल राज्य की सरवार्दिक प्रस्चित जील है यह समुद्र तल से 1938 मेटर की उचाई प्रस्चित है नैनिताल अगर इसी जील के चारो और बसा हुआ है जील में सहर के लिए नाओं का पुर्योग किया जाता है जो कि पर्यटकों के लिए मुख्य आकर्शन का केंद्र है जील का पानी सामान्यत और नीले हरे रंग का है नैनिताल जील का उत्तरी भाग मली ताल तरह दक्षणी भाग तली ताल क्यालाता है नैनिताल जील के लंबाई 1430 मीटर चौड़ाई 465 मीटर तता गहराई 16-26 मीटर तक है मानने ता है कि नैनिताल अस्तित नैना देवी के मंदिर के अस्तान पर सती के देहत्याग करने के पस्चात जब भगवान सिर्व उनके सव को लेकर अकास मार्क पर जा रहे थे तो उनके दोनों नेत्र इस स्तान पर गिरे थे इन नेत्रों से निकली आसु की धारा से ही नैनिताल जील का निर्माण हुआ इसलिए इसे नैना जील भी कहते हैं इसकंद पुराण के मानस खंड में इस जील को त्री डिशी सरोवर कहा गया है 1841 में नैनिताल की खोज सहाजहापुर निवासी ब्रिटिस मूल के नागरिक पी बैरन ने की थी 1962 में नैनिताल को उत्तर प्रदेश की क्रीश मकालिन राजधानी बनाया गया था भीमताल कुमाओ मंडल की सबसे बड़ी जील भीमताल नैनिताल से 22 किलो मीटर पूर्व में सित है इस जील के लंबाई 1674 मीटर चोड़ाई 447 मीटर तथा गहराई 26 मीटर है त्रिपुच के आकार किया जील तीनोट से परवतों से गिरी है इसका जल गहरा नीले रंग का है इस जल में कमल के पुस्पों की अधिकता होती है जील के मद्य में एक टापू नुमा भूखंड इस्तित है भीमताल के निगट लोग सस्कृति संग्रहाला इस्तित है नौकुचिया ताल नौकुणों वाला यहताल कुमाओ मंडल का सबसे गहरा ताल है यहताल भीमताल से पाच किलो मीटर की दूरी पर रस्त है नौकुचिया ताल के लंबाई 950 मीटर है चोडाई 700 मीटर तदा गहराई 49 मीटर है भौगौलिक दिश्टि से यहताल एक सुन्दर पक्षी वियार है रितु प्रवास के समय इस स्तान पर दूर दूर से अनिक प्रकार के पक्षी आते हैं इस ताल में नौका वियार एवं जल्क प्रिड़ा भी उपलब्द है साथ ताल साथ ताल कुमाओ की सबसे रमडियन जील है जो कि भीम ताल से चार किलो मीटर की दूरी पर रिस्तित है इस स्तान पर पहले साथ जीले थी जिन में से कही जीले सूख चुकी है इन जीलों में नल दिमेंती ताल, गुरुड ताल, पूर्ण ताल, लक्षमर ताल वर राम सीता ताल प्रमुख है इन सभी तालों का जल बहकर बालिया गाड में मिल जाता है जो कि अंत में गूला नदी में मिल जाती है ननिताल जन्पत में पाए जाने वाले अन्य तालों में घुरुपा ताल, सडिया ताल वर सूखा ताल प्रमुख है कुमाओ मंडल का गिरी ताल उदम सिंग नगर जन्पत के काशिपूर नामकस्तान पर रिस्तित है इस ताल के आसपास अनेक देवी देवताओं के मंदिर इस्तित है काशिपूर में सित द्रोन सागर ताल के किनारे गुरु द्रोनाचारी की भव्य प्रतिमा इस्तित है माननेता है कि गुरु द्रोनाचारे ने कौर्वो तथा पांडवों को धनुर विद्या के सिक्षा इसी स्थान पर दी थी